आज मैं आपको चिकन के कीमे के पकोड़े बनाने की रेस्पी बता रहे हूँ आप इंग्रीडियम स्नॉट कर ले बैसन हाफ कप रर्चिली पॉडर वन टी स्पॉण साल्ट हाफ टेबल स्पॉण, टर्मिंग पॉडर हाफ टी स्पॉण, क्यूमिंग पॉडर वन टी स्पॉण, सुक धनिया पॉडर वन टी स्पॉण, इजवैन हाफ टी स्पॉण, कोरेंडर्ट सीट वन टी स्पॉण, इनको हाफ में लेके ऐसे करें और डाल लें बेकिंग सोडा टू पिंच इनको मिक्स करें ग्रीन चिली किट्स के लिए बना रहे हैं तो ग्रीन चिली मत यूज करें ओनियन हर धनिया चिकन का कीमा चिकन का कीमा हाफ केजी लसन द्रकी पेस्ट वन टीस्पून सुखी मेथी सुखी मेथी डालने से टेस्ट वे बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है योगर्ट वन टीस्पून योगर्ट डालने से चिकन के पकोड़े बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं अनारदाना पौडर वन टीस्पून इनको मिक्स करें अभी तक इसके बीच में वाटर नहीं डाला, वाटर डाले बगार इसको मिक्स किया है, जरूरत के मताबिक अभी बाद में वाटर डालेंगे, इनको मिक्स कर लिया, इसके बीच में बिल्कुल भी वाटर नहीं डालना, इनको ऐसा ही इनको रखना है, आपको लगे के इसमें की जरूरत है तो 1 टेबल स्पून उतर डालें ज्यादा नहीं बनेगे इनको klik करके 10 थी पर 5 टावल जानके के गाशने करने के बाद कर तोड फ्राय कर लेंगे विटें जये जाएंगे बहुत बड़े साइसका नीम बनाना डालने से पहले हाथ से इसे प्रेस करें जब इनकी वन साइट गोल्डन हो जे इनकी साइट चेंज कर लें मीडियम हीट पे इनको थ्री मिनट फ्राइ किया है अब हीट हाई कर लेते हैं हाई हीट पे इसको वन मिनट फ्राइ करेंगे हाई हीट पे वन मिनट इनको फ्राइ कर लिया है इनमें से जो फ्राइ हो गए उनको निकाल लेते हैं यहां पकड़के रखें इनका आईल निकल जाए जो बाकी रहे गए उनको भी फ्राई कर लेते हैं यह पकोड़े ड्राय और सक्त बनेंगे अगर इसके बीच में योगर्ट नहीं डाला 6 मिनट में यह फ्राई हो गए हैं जब सब फ्राई हो जाएं तब हीड बन करें अगर पहले हीड बन कर लेंगे इनके बीच में आईल चला जाएगा आप इसको रमजान में अफ्तारी में बना लें अनी टाइम बना सकते हैं आपने इसको चिकन के कीमे में नहीं बनाना तो आप जो है इसको मटन के कीमे और बीफ में भी बना सकते मैं तोड़ के दिखाती हूं यह कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने और फुल कोक है अंदर से यह बनके रेडी होगे अब अपने स्पाइस और कीमा अपनी मर्दी से कम जदा कर ले अपको मेरी रेस्पी पसंद है मुझे लाइक करे स्क्राइब करे थैंक यू खुदा आफिस